एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का आपका अपने ही चैनल में। इस वीडियो में आपको इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका के बीच जो फर्स्ट ओडीआई मुकाबला है उसको मैं इसमें कवर करने वाला हूं, जो कि 19 जुलाई यानी कि आज शाम पाँच बज के तीस मिनट पे इंडिया टाइम के अनुसार खेला जाएगा। वेन्यू रहने वाली है river side ground Chester le Street, जो कि बहुत ही तगड़ी वेन्यू। और वेन्यू इस वेन्यू के बारे में हम लोग डिटेल्स लेंगे। इस मैच में आपको मैं ड्रीम11 team साथ ही साथ कुछ स्टार्ट्स और इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, तो बने रहेगा इस भाई के वीडियो में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपको मैं बता दूं, आप इस वीडियो को एक भी सेकंड स्किप मत करना और चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अगर आप ग्रैंड लीग जीतना चाहते हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो और आप ग्रैंड लीग जीत जल्दी ही जीत जाओगे, यह मेरे भगवान से प्रार्थना रहेगी। चलिए हम पिच रिपोर्ट की ओर चलेंगे। उससे पहले आपको बता दूं जो कि इंग्लैंड के और साउथ अफ्रीका के बीच कौन फेवरेट रहने वाले हैं। सबसे पहले तो इंग्लैंड ही फेवरेट इसलिए रहेगी क्योंकि इंडिया के इंडिया के साथ जो सीरीज़ थी तो दो एक से इंडिया ने हराया, जो कि वनडे हो या फिर टी ट्वेंटीज हो, इसमें इंडिया ने हराया, उस सीरीज़ को नहीं जीतने दिया। और यहाँ से बात करें तो इंग्लैंड इंडिया के सामने ही झुकी है, मतलब कि इंग्लैंड जूझते हुए नज़र आई है। मतलब कि इंडिया की एक चीज़ अच्छी लगी कि इनकी बॉलिंग पावर, मतलब कि बॉलिंग लाइनअप बहुत ही तगड़ी है और बॉलिंग से इंग्लैंड को झकझोरा भी था और इंग्लैंड से सीरीज़ भी जीती थी बॉलिंग के दम पे। तो इसीलिए मैं आपको बता दूं, जो रूट, जॉनी बेस्ट्रो, मतलब कि बहुत सारे ऐसे ऐसे जो कि बहुत ही खतरनाक खतरनाक जेस बटलर, इन सब को, जेसन रॉय, इन सब को रोक कर रखा और हर मैचेज में रोका। इसलिए मैं आपको बता दूं कि साउथ अफ्रीका पे इन जो कि बैट्समैन है ये भारी पड़ने वाले हैं, क्योंकि यहाँ तक आपको पता होना चाहिए कि अभी इंग्लैंड पिछले कुछ मैचों की सीरीज़ सबसे जीतती हुई नज़र आ रही है और वनडे में 400 के करीब करीब रन्स बनाने की भी कोशिश कर रही है। और जहाँ तक बात रही साउथ अफ्रीका की, तो साउथ अफ्रीका जो कि पिछले चार पाँच सीरीज़ की बात करें तो चार पाँच सीरीज़ में उतना खास परफॉर्मेंस नहीं की है, बस इंडिया से ही वनडे सीरीज़ जीती है, जो कि वो रिकॉर्ड ही है कि हाँ इंडिया से जीत जाती है, लक कहिए या फिर जो भी कुछ कहिए। लेकिन उसके पिछले अभी बांग्लादेश से दो एक से सीरीज़ हार कर, हार कर आ रही है ओडीआई सीरीज़, मतलब फिर पाकिस्तान, पाकिस्तान से दो एक से सीरीज़ हार कर आ रही है। यहाँ पे साउथ अफ्रीका के लिए थोड़ा अच्छे दिन नहीं जा रहे, लेकिन इंग्लैंड, इंग्लैंड सबसे मोस्ट पावरफुल है। यहाँ से अगर मैं देखूँ तो अगर साउथ अफ्रीका के अगेंस्ट करके देखें तो इंग्लैंड के बैट्समैन इस इस जो कि मैच है इसमें बहुत ही ज़्यादा रन्स बनाने वाले हैं। अब चलिए हम बात करते हैं वेने पिच, जो कि पिच कैसी खेलने वाली है, इस पिच के बारे में हम लोग बात करें तो जो कि लास्ट पाँच ओडीआई की बात करें, जो कि average first inning score river side दो सौ अड़सठ रन है, यानी कि एवरेज 270 है, तो एवरेज 270 है तो आपको तीन सौ के करीब करीब पहुंचते हैं, तीन सौ के आ, आगे या फिर तीन सौ के पीछे अगर पहुंचते हैं तो आपके लिए बेस्ट रन होने वाला है पहले बैटिंग करते हुए। और दोनों ही ताकतवर टीमें हैं तो यहाँ पर ज़्यादा फोकस रहेंगी कि तीन सौ के पार कोशिश की जाए। और तीन सौ के पार अगर आप करते हैं रन स्कोर तो आपके लिए बहुत ही बेहतर ज़्यादातर टारगेट होने वाला है डिफेंड करने के लिए। अब देखिए हम बात करेंगे जो भी टॉस जीतेगा वो सबसे पहले बॉलिंग लेने की कोशिश करेगा, क्योंकि इस पिच पे चेज़ के परसेंटेज ज़्यादा है। इस पिच पे चेजिंग थोड़ा सा मतलब ज़्यादा है, उनके उसका चांस ब्राइट चांसेस है कि हाँ इस पिच पे चेज होता है। ये पिछले पाँच ओडीआई मुकाबले के बात मैं कर रहा हूँ। और साथ ही साथ इस पे डिसेंट अमाउंट बैटर्स को पूरा मैच शुरू से अंत तक थ्रू आउट ऑल the मतलब कि मैच जितना देर चलेगा उसमें ये बैटर्स को ही सपोर्ट मिलेगा। तो इसलिए मैं आपको बता दूं बैटर्स यहाँ पे हावी पड़ने वाले हैं किस पे, जो कि बॉलर्स पे इस पिच पे। तो आप समझ सकते हैं कि इंग्लैंड के बैट्समैन कितने दरिंदा जैसे खेलेंगे और मतलब कितना रन स्कोर कर सकते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि साउथ अफ्रीका के बैट्समैन नहीं करेंगे, लेकिन जो कि बहुत आपको लग रहा है कि साउथ अफ्रीका की तरफ से कौन से कौन बॉलिंग लाइनअप है जो साउथ साउथ इंग्लैंड को रोक सकता है। एक एनरिक नॉर्किया, जो कि नॉर्किया है और वो भी चोट से आए हैं, जब से अच्छा उतना अच्छा बॉल नहीं डाल पा रहे जितना पेस से पहले डालते थे। मतलब इन साउथ अफ्रीका के पास ज़्यादा मतलब रबादा और नॉर्किया को छोड़कर कोई है ही नहीं जो कर सके। देखिए अब हम स्टैट्स बात करेंगे इस पिच के, जो कि ओडीआई स्टैट्स है। टोटल मैच अट्ठारह खेले गए हैं और बैटिंग करते हुए पहले बैटिंग करते हुए सात जीते गए हैं और चेज करते हुए ग्यारह जीते गए हैं। तो आपको पता लग रहा होगा कि ज़्यादातर चांसेज सेवेंटी परसेंट चांसेज है, सॉरी sixty to seventy percent chance है कि जो चेज करेगा वही जीतेगा, जो कि ये आंकड़े दर्शा रहे हैं, मैं वहाँ की बात कर रहा हूँ। और पिछले पाँच ओडीआई की बात कर रहा हूँ, जो कि पाँच में से चार मैचेज चेज करके जीते गए हैं, इस पिच की बात कर रहा हूँ। एवरेज स्कोर बात करें जो कि दो सौ बयालीस रन इस पिच का average score overall average score है। अगर पिछले पाँच का पिछले पाँच का दो सौ सत्तर है तो आप समझ सकते हैं कि इसमें तीन बार तीन सौ के रन्स ऊपर गए हैं और दो बार ढाई सौ गए हैं। तो यहाँ पे आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है कि आप ज़्यादातर बैट्समैन को ही लेकर चले तो आपके लिए बेहतर होने वाला है। हाईएस्ट स्कोर श्रीलंका तीन सौ अड़तीस पर छः इस वेन्यू पे और लोएस्ट स्कोर इंग्लैंड निन्यानवे, जो कि इंग्लैंड का इस पिच पे लोएस्ट स्कोर है। अब बात करते हैं स्कोरिंग पैटर्न, जो कि बिलो स्कोर दो सौ, दो सौ के नीचे पाँच बार जा चुकी है इस पिच पे, जो कि टोटल अट्ठारह मैचेज में यहाँ से दो सौ से दो सौ उनचास के बीच दो बार जा चुकी है और दो सौ पचास से दो सौ निन्यानवे के बीच यहाँ पे सात बार गई है और तीन सौ प्लस चार बार गई है। तो यहाँ पे आपको मैं बता दूँ सात चार ग्यारह ज़्यादातर चांसेस है कि ढाई सौ से तीन सौ प्लस जाने की यहाँ पे ज़्यादातर चांसेज हैं। अब बात करते हैं प्रोबेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो कि इंग्लैंड के तरफ से सबसे पहले जानेंगे कि कौन कौन खेलने वाले हैं। तो यहाँ से Jason Roy, Jonny Bairstow, Joe Root, जो कि मेरे मेरे हिसाब से एक ही चेंज होगा, जो कि आदिल राशिद, जो कि इंडिया के खिलाफ नहीं खेले थे। आदिल राशिद इनके पास बहुत ही टॉप क्लास के बॉलर है, ओडीआई के बहुत ही शानदार गेंदबाज है। वो आएंगे इस मैच में क्योंकि पिछले वो इंडिया के खिलाफ मैच में नहीं थे और बहुत ही मिस इंग्लैंड टीम ने इनको किया था। जोस बटलर कैप्टन और wicket keeper Liam Livingstone, Moeen Ali, Craig Overton और सैम करन दोनों के जगह पे कोई एक खेल सकता है। ज़्यादातर चांसेस है कि क्रेग ओवरटन ही खेल सकते हैं। David Willey, Adil Rashid, Reece Topley. Reece Topley ने जो परफॉर्मेंस किया है पिछले कुछ मैचेज में काबिल तारीफ़ है। तो रीस टोपले को मैंने बताया था कि आप इनको छोड़कर मत जाइएगा और पिक भी करवा रहा था। अब बात करते हैं साउथ अफ्रीका की तरफ से कौन कौन से खेलने वाले हैं। तो Quinton de Kock, Reeza Hendricks, Janneman Malan और फिर उसके बाद यहाँ से Rassie van der Dussen, Heinrich Klaasen, David Miller, Dwaine Pretorius, Marco Jansen, Keshav Maharaj, Lungi Ngidi, Anrich Nortje, जो कि साउथ अफ्रीका के तरफ से बहुत ही शानदार, मतलब कि कोई किसी से कम नहीं। अगर जहाँ तक अगर बोले तो दोनों में से कोई कोई लाइनअप किसी से कम नहीं है। लेकिन मैं आपको बता दूँ सिक्सटी फाइव परसेंट भारी ये पड़ेगा और यहाँ से थर्टी फाइव परसेंट ये पड़ेंगे। तो इसलिए मैं आपको बता दूँ सिक्सटी फाइव परसेंट कहने का मतलब इनके पास बहुत ही ज़्यादा ताकतवर ताकतवर बैट्समैन अवेलेबल है, जो कि इन इनके टीम में अभी अवेलेबल हैं। अब देखिए टॉप पिक्स बात करेंगे, जो कि बैटर्स में सबसे पहले टॉप पिक्स बात करेंगे, फिर उसके बाद में हम लोग बात करेंगे बॉलर से सबके। सबसे पहले बैटर्स में टॉप पिक्स में यहाँ से जोसन जेसन रॉय, जो कि डिसेंट स्टार्ट पिछले थर्ड ओडीआई में इंडिया के खिलाफ इन्होंने किया था और चौवन रन तीसरे विकेट के लिए जोड़ा था और साथ ही साथ इन्होंने इकतीस गेंदों में इकतालीस रन बनाकर आउट हुए थे। जो कि दस ओडीआई पिछले अभी लास्ट दस ओडीआई की बात करें, जो कि एवरेज साउथ अफ्रीका के खिलाफ बहुत ही ताकतवर, मतलब कि बहुत ही सॉरी बहुत ही कमज़ोर एवरेज है जेसन रॉय का साउथ अफ्रीका के खिलाफ। साउथ अफ्रीका के खिलाफ ये चल नहीं पाते हैं। बाकी वो मैच ही बताएगा कि ये इम्प्रूव इन्होंने रिकॉर्ड किया है कि नहीं किया है। डेविड मिलर, जो कि इन्होंने ग्रेट फॉर्म रिसेंटली कुछ one of the key player है साउथ अफ्रीका के लिए, मिडिल ऑर्डर के backbone of the South Africa David Miller. David Miller backbone है साउथ अफ्रीका के और ये वार्म अप वार्म अप गेम में इन्होंने छत्तीस बॉल में पचपन रन की इनिंग खेली और साथ ही साथ साउथ अफ्रीका को टोटल तीन सौ अठारह रन बनाने में मदद किया था। टॉप पिक्स ऑलराउंडर्स में अब बात करेंगे, जो कि मोइन अली <clears throat> पैंतीस साल का इनका ऑलराउंडर, जो कि वर्ज मेकिंग टेस्ट कमबैक में इन्होंने इंग्लैंड के बेस्ट ऑलराउंडर लिमिटेड ओवर के लिए लॉन्ग लॉन्ग टाइम मतलब लिमिटेड ओवर के लॉन्ग टाइम बॉलर हैं। और आपको मैं बता दूं ये इंडिया के खिलाफ लीडिंग रन स्कोरर इस टीम में तीनों मैच के ओडीआई में इन्होंने पंचानवे रन स्कोर किए तीन मैचेज में, जो कि सबसे ज़्यादा रन इंग्लैंड की तरफ से इन्होंने ही बनाया। अब बात करते हैं यहाँ से ड्वेन प्रेटोरियस, जो कि he could grab only a single wicket. Warm up game में इन्होंने सिर्फ एक ही विकेट निकाला और ड्वेन प्रेटोरियस को थोड़ा ज़्यादा ऊपर प्रमोट किया जा रहा है बैटिंग के लिए और बैटिंग करके दिखा भी रहे हैं ये ड्वेन प्रेटोरियस। नहीं इंपॉर्टेंट रोल इनको प्ले करना रहता है बोथ डिपार्टमेंट्स, बॉलिंग और बैटिंग दोनों में, तो इसलिए इनको सीरीज से हटा ही नहीं सकते, इसलिए थोड़ा सा बैटिंग और बॉलिंग दोनों को इनको मतलब कि करना पड़ता है। प्रेटोरियस जो कि इकतीस विकेटें चौबीस ओडीआई में इन्होंने निकाल दिया है, इकतीस विकेट, अट्ठाईस का एवरेज है, इकोनॉमी इनका पाँच के नीचे का रहता है। टॉप पिक्स बॉलर्स में बात करेंगे तो टॉप पिक्स बॉलर्स में ही इमर्ज जो कि फाइन द सीरीज़, जो कि मैं आपको बता दूं तीन ओडीआई में इन्होंने नौ विकेटें निकाली है रिस्ट रिस टोपले ने, इसलिए मैं आपको wicket taker leading wicket taker है इस सीरीज़ के, जो कि तीन मैचेज की सीरीज़ इंडिया के खिलाफ हुआ था, उसमें इन्होंने तीन मैचेज में नौ विकेट्स निकाले थे और मतलब कि टॉप ऑर्डर के स्ट्रगल रन स्कोरर है और रन मतलब कि बहुत ही ज़्यादा कम था, फिर भी इन्होंने ऑल आउट किया टीम इंडिया को एक बार में और एक बार में इन्होंने बढ़िया परफॉर्मेंस किया है। और सिमिलर रोल इनको मतलब देखने को मिलेगा कि हाँ जैसे फॉर्म में है वैसे ही करेंगे। अब टॉप पिक्स बॉलर्स में एनरिक नॉर्किया जो कि एब्सेंस ऑफ कगिसो रबादा और एनरिक नॉर्किया जो कि लीडिंग पेस अटैक है साउथ अफ्रीका के खिलाफ, जो कि कगिसो रबादा अभी नहीं खेल रहे हैं, उनके ही जगह पे यहाँ से एनरिक नॉर्किया ही खेलेंगे। और इम्पोर्टेंट विकेट से दो विकेट वार्म अप गेम में निकाले थे और आठ मैचेज में आठ जो कि यहाँ पे आठ ओवर में इन्होंने तिरसठ रन दिया था और साथ ही साथ इनका ओवरऑल बात करें बारह ओडीआई में बाईस विकेटें हैं और जो कि इकोनॉमी है छः के नीचे का है और स्ट्राइक रेट है अट्ठाईस का। टॉप पिक्स बात करेंगे, टॉप पिक्स विकेट कीपर में यहाँ से होने वाला है क्विंटन डिकॉक, जो कि his record जो कि मतलब बारह मैचेज में इन्होंने सात सौ अठारह रन स्कोर किए हैं, पैंसठ का इनका एवरेज है। और स्ट्राइक रेट की बात करें जो कि सौ के करीब इनका स्ट्राइक रेट है। और तीन हाफ सेंचुरीज और तीन सेंचुरीज इन्होंने मात्र बारह मैचेज में बनाया है। बारह मैचेज में छः में तीन हाफ सेंचुरीज और तीन सेंचुरीज इन्होंने बनाया है। अब बात करते हैं जो कि ओडीआई में अगेंस्ट इंग्लैंड के खिलाफ ओडीआई था, उसमें बात क्या, उसका ही जो बात था। अब बात करते हैं जोस बटलर के, जो कि अस्सी डिलीवरी में इन्होंने साठ रन पिछले मुकाबले में बनाए और हाईएस्ट रन स्कोरर अपनी टीम के तरफ से हुए और साथ ही साथ टीम को मतलब कि अच्छी परिस्थिति से में बनाया और ख़राब परिस्थिति से अच्छी में लाया और उसके बाद अपनी टीम को थोड़ा सा मतलब कि फुल टाइम इंग्लिश कैप्टन जो कि की प्लेयर है आपके लिए इस गेम के लिए, या फिर आप जो भी समझ सकते हैं। रिस्की कैप्टन से चॉइस की बात करेंगे और फिर चलेंगे ड्रीम इलेवन के ऐप पे, वहीं पे हम लोग टीम्स क्रिएट करेंगे।
अब बात करते हैं इंग्लैंड वर्सेस साउथ अफ्रीका के रिस्की कैप्टनसी चॉइस के बारे में, जो कि 155 ओडीआई इंग्लैंड की तरफ से खेले हैं जो रूट ने और एक सौ बीस इनका रन्स है। और एवरेज की बात करें जो कि 50 का एवरेज है, स्ट्राइक रेट छियासी का इनका है। और ओडीआई सीरीज जो कि अगेंस्ट इंडिया के खिलाफ था, उन्होंने रूट ने रूट जो कि जीरो पे डिसमिस हुए थे, जो कि तीन मैचेज में दो दो बार इन्होंने जीरो पे आउट हो चुके हैं। और इंडिकेटिंग ग्रेट फॉर्म में आ सकते हैं, ये कमबैक करना खिलाड़ी जानता है, तो इसलिए आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन दे सकते हैं, ये आपके लिए रिस्की होने वाला है। अब बात करते हैं एडन मार्करम, जो कि वार्मर वार्म अप मैचेज में 50 रन स्कोर किए इंग्लैंड के लायंस के खिलाफ और सिंगल ओडीआई जो कि इंग्लैंड के खिलाफ हुए उनमें ग्यारह रन स्कोर किए और साथ ही साथ ये एक्सपीरियंस प्लेयर है, आपके कैप्टन वाइस कैप्टन का चॉइसेज है, तो आप इनको कैप्टन वाइस कैप्टन दे सकते हैं। और अभी तक चलिए हम लोग ड्रीम11 के ऐप पर चलेंगे, वहीं पर टीम्स क्रिएट करेंगे। उससे पहले आपको मैं बता दूं, अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, बिना देरी करते हुए आप लोग टेलीग्राम चैनल जाकर ज्वाइन हो जाइए। चलिए हम लोग ड्रीम11 के ऐप पे चलते हैं, कोई भी दिक्कत हो तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए हम लोग ड्रीम11 के ऐप पे चलते हैं। जैसे कि दोस्तों आप सब देख सकते हैं कि हम लोग आ चुके हैं ड्रीम11 के ऐप पे। विकेट कीपर ऑप्शन में आपको मैं बता दूं, विकेट कीपर ऑप्शन में यहाँ से होने वाले हैं, मैंने दो चॉइसेज आपको दिया है, Jos Buttler, Quinton de Kock, जो कि इन दोनों के साथ ही हम जाने वाले अल्टरनेट और ऑटोमेटिक चॉइस होने वाले हैं। बैटिंग में बात करें तो बैटिंग में जो रूट, जो कि भले ही वो तीन मैचेज में दो बार डक पे आउट हुए, लेकिन इन पे आप भरोसा कर सकते हैं। और फिर उसके बाद यहाँ से होने वाले हैं राशि वंडर डुसैन और उसके बाद यहाँ से जेसन रॉय, एडन मार्करम। और जहाँ तक बात रही ऑलराउंडर्स में, ऑलराउंडर्स में ऐसे होंगे, ऑलराउंडर्स में परफॉर्मेंस में ऐसे मोइन अली और डेवन प्रेटोरियस इस मैच में होने वाले हैं। अब बात करेंगे बॉलिंग ऑप्शन में, तो यहाँ से Anrich Nortje, Reece Topley, David Willey, जो कि ये टीम्स क्रिएट हो चुकी हैं, आप देख सकते हैं। अब कैप्टन वाइस कैप्टन की जहाँ तक बात रही तो कैप्टन वाइस कैप्टन मैं आपको बता दूँ इस मैच के लिए रिस्की कैप्टन से चॉइस जोस रूट होने वाले हैं और वाइस कैप्टन एडन मार्करम होने वाले हैं, जो कि रिस्की हैं। और सेफ जहाँ तक बात रही तो वाइस कैप्टन एडन मार्करम होंगे। और जहाँ तक बात रही कैप्टन की तो कैप्टन यहाँ से जो कि मेरे मेरे हिसाब से यही टीम होने वाले है, जो कि यही टीम इस मैच के लिए मेरे हिसाब से रहेंगे, जो कि मैं मोइन अली के साथ कैप्टन जा रहा हूँ और वाइस कैप्टन डेवन प्रेटोरियस के साथ जाऊँगा, जो कि रिस्की आप ज़रूर ट्राई करें। जेसन रॉय सॉरी जे रूट के कैप्टन, वाइस कैप्टन मैं एडन मार्करम को, जो कि ये फाइनल टीम नहीं है, फाइनल टीम आपको टेलीग्राम चैनल पे ही मिलेगी, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए जल्दी से जाकर टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कीजिए, वहीं पे आपको टीम्स मिलेंगी, हंड्रेड परसेंट विनिंग टीम्स मिलेंगी। तो जल्दी से जाइए उस टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहीं पे आपको टीम्स मिलेंगी। और आपको मैं बता दूँ ये फाइनल टीम नहीं है। और उसके साथ साथ आपको मैं बता दूँ ये अब ये अभी तक इस वीडियो को देखे और ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर बताना, इस वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना। और साथ ही साथ आप अपने दोस्तों को भी शेयर करना। और ये भी टीम से आप खेल सकते हैं जो कि आपको हंड्रेड परसेंट विनिंग देगा। और लिंक में लिंक डिस्क्रिप्शन में है, टेलीग्राम चैनल जाकर ज्वाइन कीजिए और वहाँ पे विनिंग देखिए, फिर उसके बाद ज्वाइन कीजिए, तब आपको पता चल जाएगा कि हाँ भाई तूने मतलब बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस किया। चलिए यहाँ तक इस वीडियो को देखने के लिए दिल से धन्यवाद। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छे लगे, अच्छे लगे तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।